हेलो एंड एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार SGI Competition Classes पर। मैं नितिन पांडे आप सभी लोगों का इस इवेंट में स्वागत करता हूं। आप सभी को पता है कि ये एग्जाम जो आपका चल रहा है ये 20, 21, 22 तीन दिन का गैप था और 23 तारीख को जो पेपर हुआ है इस पेपर का एनालिसिस करने के लिए हम यहाँ पर हाजिर हो चुके हैं। और ये जो एनालिसिस जो है वो एक एग्जैक्टली एनालिसिस नहीं है। पहले तो मैं आपको ये सभी को समझाना चाहता हूँ और साथ ही साथ ये ध्यान रखिएगा कि एसएससी ने जो एनालिसिस पर रोक लगाई है उस बिहाफ पर मैं एसएससी के उस फैसले का समर्थन करता हूं और ये मानता हूं कि हाँ, एनालिसिस करना एक गलत काम है क्योंकि ये एक पेपर लीक के तरह ही काम आता है। तो इसीलिए मैं कभी भी किसी शिफ्ट में ये आपको बताने की कोशिश भी नहीं करता कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए हैं, चैप्टर में क्वेश्चंस का लेवल कैसा था, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जीके में किस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, मैथ्स में कौन सा पोर्शन ज़्यादा कवर कर रहा है, ये मैंने आपको अभी भी किसी वीडियो में नहीं बताया है और ना ही मैं कोशिश करता हूं कि किसी वीडियो के माध्यम से ये आपको इन्फॉर्मेशन मिले कि आपके इस चैप्टर से इतने क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि ये एक पेपर लीक की तरह ही माना जाएगा और मैं भी इसका समर्थन करता हूं। तो जनता जनार्दन की जय बोल के शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। आप सभी को ये बताना चाहूंगा कि आज का पेपर का लेवल कैसा रहा और जो पेपर दे के आए उनके बिहाफ पर, उन छात्रों के बिहाफ पर गुड अटेम्प्ट आज के क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी लोगों से ये आग्रह करना चाहूंगा कि जितने लोग यहाँ पर चैनल पर नए हैं, चैनल को एक बार सभी साथी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं वो आपको सारी यहाँ पर टाइम से मिलती रहें और नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुंचता रहे। तो सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ यह ध्यान रखिएगा कि लाइक वाला बटन भी जरूर दबा दीजिएगा। अब देखिए यहां पर अगर हम बात करें तो आज के एनालिसिस जो 23 तारीख को पेपर हुआ है उसके एनालिसिस की मैं बात करूं तो यहां पर गौर डालते हैं कि आज का रीजनिंग का पेपर जो था इसमें फर्स्ट शिफ्ट में अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट शिफ्ट की अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट शिफ्ट पे चलें तो फर्स्ट शिफ्ट पे आपके 19 से 22 क्वेश्चंस आपको ये आपको गुड अटेम्प्ट्स के रूप में देखने को मिल रहे हैं, यानी कि ये पेपर जो था वो इजी टू मॉडरेट लेवल पर था और 19 से 22 क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। यहां पर अगर हम बात करें इसी सेक्शन में मैथ्स की, मैथ्स का पेपर मॉडरेट से हाई लेवल तक पहुंचा था, इसीलिए किसी भी बच्चे ने शायद ही 20 से ऊपर क्वेश्चंस कर पाए हो। अगर कोई बहुत ही तुर्रम खा होगा तभी वो 20 से ऊपर कर सकता है, वरना एवरेज स्टूडेंट जो था उसने 15, 16, 17, 18 मैक्सिमम कर पाए हैं। तो ये पेपर आपका मॉडरेट से ऊपर का लेवल कह सकते हैं। तो ये पेपर आपका यहाँ पर गुड अटेम्प्ट्स आपके 15 से 18 देखने को मिले हैं मैथ के सेक्शन के अंदर।
इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट सेक्शन आपका आता है जीके जीएस, जो एज यूजुअल हर शिफ्ट में हार्ड ही आता जा रहा है। किसी भी शिफ्ट में अभी तक ये सुनने को नहीं मिला है कि जीके जीएस इजी रही है। तो जीके जीएस या तो मॉडरेट रही है या फिर हाई लेवल रही है। यहां पर ये लेवल मुझे हार्ड देखने को मिल रहा है। जीके जीएस में 14 से 17 क्वेश्चन देखने को मिले हैं लोगों के अक्सर, और ये इसका गुड अटेम्प्ट कह सकते हैं। इंग्लिश का पेपर जो है वो ईजी रहा है और ये पेपर में आपके 21 से 23 क्वेश्चंस देखने को मिले हैं इंग्लिश के। अब तक के जितने भी पेपर इंग्लिश के हुए हैं उसमें इंग्लिश का पेपर ही सबसे इजी देखने को मिला है। सेकेंड नंबर पे हम बात करें तो मैथ्स की, सॉरी सेकेंड नंबर पे हम बात करें तो रीजनिंग की, और थर्ड और फोर्थ पे रेस्पेक्टिवली देखेंगे तो इसको आप मैथ्स और जीके जीएस के सेक्शन को ले सकते हैं। बात करते हैं अगर हम सेकेंड शिफ्ट की, तो सेकेंड शिफ्ट में आपको यह ध्यान रखना है कि सेकेंड शिफ्ट के अंदर क्या हुआ है। सेकेंड शिफ्ट के अंदर रीजनिंग के 20 से 22 क्वेश्चन, यानी कि इजी लेवल ही कहेंगे, क्योंकि अगर 22 क्वेश्चन तक लोग करके आ रहे हैं तो इजी, और कुछ क्वेश्चन जो थे जो कैलकुलेटिव थे जहां पर थोड़ा बहुत टाइम लग रहा था, इसलिए 3-4 क्वेश्चन का मार्जिन दिया है। लेकिन आप किसी भी तरह से इसको हार्डेस्ट शिफ्ट या टफ नहीं कह सकते। ये आपका इजी मैक्स टू मैक्स आप जा सकते हैं तो मॉडरेट के कुछ पार्ट को टच कर सकते हैं। तो ये सेक्शन आपको रीजनिंग को देखने को मिला है। मैथ्स के सेक्शन की बात करूं तो मैथ्स का सेक्शन जो आपको है यहां पर आपका थोड़ा सा थोड़ा सा यहां पर लेवल इंक्रीज हुआ बच्चों का। पेपर का लेवल तो इंक्रीज नहीं हुआ, पेपर तो लगभग लगभग जो फर्स्ट शिफ्ट में आया था वैसा ही पेपर देखने को मिला है। लगभग 16 से 19 क्वेश्चंस यहां पर मैक्सिमम लोगों के कवर हुए हैं। यहां पर अगर हम बात करें जीके जीएस की, तो जीके जीएस में 15 से 16 क्वेश्चन, यानी कि एज यूजुअल यहां पर भी मॉडरेट टू हाई लेवल ही था। अगर कोई 12 से क्वेश्चन अगर कम कर पाता है जीके जीएस में <coughs> तो फिर मैं कहूंगा कि वो हार्ड लेवल था, लेकिन ये मॉडरेट टू हार्ड है क्योंकि आपने 10 क्वेश्चंस छोड़े हैं, 8 क्वेश्चन छोड़े हैं, तो ये क्वेश्चंस आपका मॉडरेट टू हाई लेवल पे जाएगा। यहां पर अगर हम बात करते हैं इंग्लिश के सेक्शन की, तो इंग्लिश का सेक्शन आपका इजी रहा है सेकंड शिफ्ट के अंदर ही। अब हम बात करते हैं आगे थर्ड शिफ्ट की। थर्ड शिफ्ट की बात करें तो थर्ड शिफ्ट पे यहां ध्यान दीजिएगा। थर्ड शिफ्ट में आपके रीजनिंग के 18 से 21 क्वेश्चन, ये शिफ्ट आपकी इजी टू मॉडरेट लेवल तक है। रीजनिंग की बात कर रहा हूं। मैथ्स की बात कर रहा हूं तो मॉडरेट टू हाई लेवल रही है। मैथ्स की बात करूं तो ये मॉडरेट टू हाई लेवल रही है। जीके जीएस की बात करूं तो ये आपकी शिफ्ट आपको देखने को मिली है, लगभग मैं कहूं तो ये आपको 14 से 16 क्वेश्चन, ये आपको मॉडरेट टू हाई लेवल, और इंग्लिश का पेपर जो है ये आपका इजी लेवल पर ही रहा है। तो ये आपके तीनों शिफ्ट का अगर हम एनालिसिस करें तो इस तरह का एनालिसिस जो बन रहा है यहाँ पर। इस बिहाफ पर अगर हम बात करें फर्स्ट शिफ्ट का जो एनालिसिस है ये आपका गुड अटेम्प्ट जो जा सकता है वो 69 से 75 क्वेश्चंस अगर कोई करके आया है तो ये एक अच्छा अटेम्प्ट है। और यहां पर अगर इतने क्वेश्चंस पर आप जा रहे हैं तो आप मेंस की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये आपका एक अच्छा अटेम्प्ट माना जा रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें सेकेंड शिफ्ट में 71, 71 क्वेश्चन, 72 क्वेश्चन, 73, इतने क्वेश्चंस अगर आप करके आ रहे हैं सेकंड शिफ्ट के अंदर तो ये एक गुड अटेम्प्ट है। हो सकता है कि एक दो नंबर, दो तीन नंबर वेरी करें, बट आपका ये गुड अटेम्प्ट है 70 के आसपास। तो आप लोग यहां पर अगर अपने आप को वेरी कर रहे हैं तो आप मेंस की तैयारी के लिए जा सकते हैं। लास्ट में बात करें सबसे थर्ड शिफ्ट जो हमें वो टफेस्ट देखने को मिली है आज के दिन में, यहाँ पर 66 से लेके 72 क्वेश्चंस, यानी कि अगर आप 67, 68 ऐसे क्वेश्चंस अगर करके आए तो इस शिफ्ट में आपका मेंस के लिए आप क्वालिफाई हो जाएंगे और आप मेहनत करते रहिए, मेंस के लगातार लगे रहिए। ये आपका आज का पूरा एनालिसिस था। 24 तारीख का जो एनालिसिस है वो हम आज रात में लेके आएंगे और आप लोग ध्यान रखिएगा। सभी साथी जितने भी लोग जुड़े थे, अगर उनको एनालिसिस ये ठीक लगा हो तो कमेंट करके जरूर बता दें। आपकी शिफ्ट में पेपर कैसा आया था ये भी कमेंट करके जरूर बता दें। बाकी मेरी जो बात हुई है जितने छात्रों से, उसके बिहाफ पर मैंने ये डेटा आपका कलेक्ट करके ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई है। बाकी सभी लोग यहाँ पर जुड़े उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए थे तो चैनल को एक बार फिर से कहता हूं कि सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर सभी साथियों को, जय हिंद, नमस्कार।